Hello everyone, welcome to my YouTube channel Bankopedia. आज यहाँ पर हम करने वाले हैं alphabet test के क्वेश्चंस। देखिए, जब भी अल्फाबेट वाले क्वेश्चंस आते हैं, जब भी आपके पास इस, इस टॉपिक से क्वेश्चंस आता है, तो कभी एक या दो क्वेश्चंस नहीं आएंगे, सीधे आएंगे पांच क्वेश्चंस। क्लियर? कौन कौन से एग्जाम्स में ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं? तो आरआरबी जो नोटिफिकेशन आपका आ चुका है, क्लियर, SBI, आरबीआई जिसमें CLERK और PO जितने भी एग्जाम्स आप दिलाते हैं उसमें आपके पास alphabet test के क्वेश्चंस डेफिनेटली आते हैं, और अगर आएंगे तो सीधे पांच क्वेश्चंस आएंगे, एक या दो क्वेश्चंस नहीं आएंगे। क्लियर? तो एक होता है alphabet test, एक होता है अल्फा न्यूमेरिकल सीरीज, ये दोनों अलग अलग टॉपिक है। क्लियर? जिसमें alphabet test अगर किसी में आया तो अल्फा न्यूमेरिकल सीरीज नहीं आएगा, अल्फा न्यूमेरिकल सीरीज आया तो alphabet test नहीं आएगा। मतलब मैं ये बोल सकता हूं कि हमको इस दोनों टॉपिक की यहाँ पर हमको तैयारी करनी है। चलिए, तो आज हम देखेंगे alphabet test, नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे अल्फा न्यूमेरिकल सीरीज के क्वेश्चंस। चलिए, यहाँ पर question क्या गिवन है। सबसे पहले तो ये, जब भी आपके पास ऐसे क्वेश्चंस आते हैं तो आपको क्या-क्या बातें याद रखनी चाहिए। चाहे आप अल्फा न्यूमेरिकल सीरीज के क्वेश्चंस बना रहे हो, चाहे आप यहाँ पर कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चंस बना रहे हो, चाहे आप alphabet test के क्वेश्चंस बना रहे हो, चाहे आप यहाँ पर मशीन इनपुट आउटपुट के क्वेश्चंस बना रहे हो, आपके पास जो है ना, आपको अल्फाबेट के नंबर्स, अल्फाबेट के नेक्स्ट लेटर, अल्फाबेट के प्रीवियस लेटर, ये सारी बातें अच्छे से पता होना चाहिए, तो आप ऐसे क्वेश्चंस को बहुत आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। अगर वो सारी बातें नहीं पता होंगी तो आप जल्दी question सॉल्व नहीं कर पाएंगे। अगर आप बिगिनर हैं, आप अभी स्टार्ट कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर अल्फाबेट लिख के अपने रफ शीट में अल्फाबेट लिख के यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। ए बी सी डी ये लिख लिए, इसके नंबर्स लिख लिए इसके नीचे, और ऐसे आप यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। बट एक ऐसा टाइम आना चाहिए जब आप जब एग्जाम दिलाने जाएं तो आपकी प्रैक्टिस इतनी अच्छी हो जानी चाहिए कि एग्जाम में आप ये फिर से लिखने की जरूरत आपको ना पड़े। तो देखिए, ये होता क्या है कि आप जब प्रैक्टिस पे प्रैक्टिस करते हैं, क्वेश्चंस काफी सारे सॉल्व कर लेते हैं ऐसे लिख के, तो आपको ऑटोमेटिकली ये जो है ना, ये आपके दिमाग में बैठ जाता है, आपको लर्न हो जाता है। क्लियर? तो अलग से लर्न करने की जरूरत नहीं है। चलिए, question में क्या गिवन है ये देखते हैं। यहां पर हमको पांच क्या दे दिए हैं, वर्ड्स दे दिए हैं, ये पांच वर्ड्स दिए हैं हमको। क्लियर? अब question क्या बोल रही है देखिए। अच्छा, ये जो वर्ड्स है ना, ये जरूरी नहीं है कि मीनिंगफुल हो, मीनिंगफुल हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। कभी भी ये अगर नोट नहीं दिया है तो भी आप यही लेके चले, हमेशा आपको नोट नहीं देगा। क्लियर? चलिए, यहां पर क्या लिखा है, if in the given words all the letters of each word, जो वर्ड्स गिवन है उसमें जितने भी लेटर्स हैं, all the letters of each word, हर एक लेटर, हर एक वर्ड का अगर उसको रिप्लेस कर देंगे इमीडिएट सक्सीडिंग लेटर से। अब ये इमीडिएट सक्सीडिंग जो होता है इसका मतलब क्या हुआ, जब भी इमीडिएट सक्सीडिंग आएगा इसका मतलब नेक्स्ट लेटर हुआ। क्लियर? नेक्स्ट। और जब इमीडिएट प्रीसीडिंग होगा उसका मतलब हो जाएगा प्रीवियस, उसके पहले। अब इमीडिएट सक्सीडिंग, अगर जैसे मान लो मेरे पास पी है तो पी का इमीडिएट सक्सीडिंग क्या होगा, क्यू।
जैसे अगर मेरे पास आर है तो आर का इमीडिएट सक्सीडिंग क्या होगा, एस। जैसे मेरे पास के है तो के के इमीडिएट सक्सीडिंग क्या होगा, एल। क्लियर? तो ये सारी बातें आपको पता होना चाहिए। चले अब यहाँ पर क्या बोला है, अगर हम उसको रिप्लेस कर देंगे हर एक लेटर को उसके इमीडिएट सक्सीडिंग से, तो ऐसे कितने, then how many words have no vowel. तो ऐसे कितने हमको वर्ड्स मिलेंगे जिसमें एक भी वॉवेल ना हो। तो हमको क्या करना है, जैसे एम है, एम के बाद क्या आता है एन, एस के बाद क्या आता है टी, डी के बाद क्या आता है ई। क्लियर? इसमें एक वॉवेल है, इसको हम काउंट नहीं करेंगे। जैसे पी डब्ल्यू यू की बात करूं तो पी के बाद क्या आता है क्यू, डब्ल्यू के बाद क्या आता है एक्स, और यू के बाद क्या आता है, तो यू के बाद आता है आपका वी। क्लियर? यू के बाद क्या आएगा वी। तो इसमें एक भी यहां पर वॉवेल नहीं है, तो एक मिल गया मुझे। फिर एस के बाद क्या आता है, तो टी आता है। फिर यहां पर अगर मैं बात करूं के के बाद क्या आता है तो एल, और आर के बाद क्या आता है तो एस। इसमें भी एक भी वॉवेल नहीं है, तो ये मुझे दूसरा मिल गया। पी ए एन की बात करें, देखिए पी के बाद क्या आता है क्यू, क्लियर, ए के बाद क्या आता है बी, और एन के बाद क्या आता है ओ। तो इसमें यहां पर मुझे क्या मिल जाएगा वॉवेल, तो इसको हम काउंट नहीं करेंगे। एफ एल एस की बात करेंगे, देखिए एफ के बाद यहां पर जो आएगा वो जी रहेगा, एल के बाद एम आता है, एस के बाद टी आता है, मतलब इसमें भी नहीं मिला, तो हमको कितने मिल गए तीन। तो यहां पर हमारा आंसर क्या जाएगा, वो रहेगा थ्री। तो देखिए एम एस डी में यहां पर मुझे एक वॉवेल मिल गया और पी ए एन में यहां पर मुझे एक वॉवेल मिल जाएगा, क्योंकि एन के बाद क्या आता है ओ, बाकी सब में वॉवेल नहीं है, इसलिए यहां पर मेरा जो आंसर जाएगा वो क्या रहेगा थ्री। अब देखो इसको और कैसे यहां पर हम सॉल्व कर सकते थे, क्लियर। जब बहुत सारी प्रैक्टिस कर चुके होंगे तब ऐसे क्वेश्चंस आप कैसे सॉल्व करेंगे। जैसे एमएसडी की बात करूं तो मुझे यहां पर ये सारे लेटर्स लिखने की जरूरत नहीं, मुझे पता है एम के बाद जो है ना वो वॉवेल नहीं आता है, ठीक है, एन आता है, एस के बाद टी आता है, डी के बाद क्या आता है ई, तो यहां पर एक वॉवेल मिलेगा, क्लियर। तो इसको हम देख के ही सॉल्व कर सकते हैं, हमको यहाँ पर लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे पी डब्ल्यू, पी डब्ल्यू और यू की बात करूं, पी के बाद क्यू, डब्ल्यू के बाद एक्स, यू के बाद वी, यहां पर वॉवेल नहीं आएगा, मतलब एक ये हो गया। एस के आर की बात करूं तो देखिए एस के बाद टी, के के बाद एल, आर के बाद एस, यहां पर भी मुझे वॉवेल नहीं मिलेगा। पी एन की बात करूं तो देखिए एन के बाद ओ आता है, तो यहां पर तो वॉवेल मिल ही जाएगा, तो इसको पूरा चेक करने की जरूरत नहीं है। एन के बाद ओ आता है तो यहां पर तो वॉवेल मिल ही जाएगा, इसको काउंट नहीं करेंगे। एफ एल एस की बात करूंगा तो देखिए एफ के बाद वॉवेल नहीं आता, एल के बाद भी वॉवेल नहीं आता और एस के बाद भी वॉवेल नहीं आता, मतलब यहाँ एक भी वॉवेल नहीं मिलेगा हमको। तो यहाँ पर टोटल कितना हो गया तीन। तो देखिए जब यहाँ पर लिख के सॉल्व करोगे तो टाइम लगेगा, क्लियर। अगर आप लिख के सॉल्व कर रहे हो तो टाइम टेकिंग है, बट अगर आपको यहाँ पर लेटर्स के नेक्स्ट लेटर्स अच्छे से याद हैं तो आप यहाँ पर इसको जो है ना दिमाग में ही सॉल्व कर सकते हो, अपने माइंड में ही सॉल्व कर सकते हो, कुछ सेकंड में ऐसे क्वेश्चंस आपसे सॉल्व हो जाएंगे। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं हम question नंबर टू। देखिए question नंबर टू में क्या बोला है, If in each of the given words, हर एक गिवन वर्ड्स में ईच ऑफ द कॉन्सोनेंट, अच्छा यहाँ पर हिंदी में भी है इंग्लिश में भी है, आपको जो लैंग्वेज सूटेबल है आप उसमें पढ़ सकते हैं। क्लियर। अब बोला है कि in each of the given words each of the consonant is replaced by, हर एक कॉन्सोनेंट, यहां पर क्या बात कर रहे हैं कॉन्सोनेंट का, एक होता है कॉन्सोनेंट एक होता है वॉवेल, ये तो आप सबको पता ही होगा। वॉवेल पांच होते हैं, कॉन्सोनेंट बाकी जो बचे 21 ये होते हैं। अब जो कॉन्सोनेंट है अगर उसको रिप्लेस कर देंगे by their second succeeding letter, by their second succeeding letter मतलब क्या हुआ, जैसे अगर मेरे पास कॉन्सोनेंट है बी तो इसका सेकंड सक्सीडिंग कॉन्सोनेंट क्या होगा, तो या सॉरी सेकंड सक्सीडिंग लेटर क्या होगा, तो बी के बाद क्या आता है सी, और सी के बाद क्या आता है डी, तो बी का सेकंड यहां पर सक्सीडिंग लेटर क्या हो जाएगा, तो वो है डी। क्लियर। तो मतलब दो आगे बढ़ा देना है, इसका मतलब ये करना है कि जो भी लेटर्स है ना उसमें बस हमको प्लस टू करना है, बस ये याद रखना है। जैसे बी है तो बी में टू ऐड कर दोगे तो फोर हो जाएगा, मतलब डी। जैसे यहां पर मेरे पास वाई है, सॉरी एक्स है, तो एक्स का नंबर लेटर होता है 24, इसमें अगर दो ऐड कर दूंगा तो ये हो जाएगा 26, 26 मतलब क्या हुआ जेड, कुछ इस तरीके से। क्लियर। चलिए यहां पर क्या करना है हमको, जितने भी, और किसमें करना है हमको, सिर्फ कॉन्सोनेंट में, तो ध्यान क्या रखना है आपको कॉन्सोनेंट का। क्लियर। तो यहां पर कॉन्सोनेंट जो भी है हमारे पास उसको रिप्लेस क्या करना है, प्लस टू से रिप्लेस कर देना है। तो हमको बताना है कि then how many words thus form will have only one U, जिसमें सिर्फ एक ही यू होना चाहिए, बस इतना ही बोला है। ठीक है, हर एक कॉन्सोनेंट को हमको रिप्लेस करना है सेकंड सक्सीडिंग, मतलब सब में प्लस टू करना है, और हमको फिर बताना है कि कितने ऐसे लेटर वर्ड्स फॉर्म होंगे जिसमें सिर्फ एक यू होगा। तो हमको सिर्फ और सिर्फ किसकी uh, किस पे ध्यान रखना है, यू पे, जिसमें यू आना चाहिए। अगर मैं एम एच डी की बात करूं, ठीक है, एम में प्लस टू करोगे तो कोई मतलब नहीं, यू तो आएगा नहीं। एस का अगर मैं बात करूं तो एस में अगर प्लस टू कर दोगे ना तो यू आ जाएगा, क्योंकि एस का नंबर 19 होता है, यू का नंबर 21 होता है, तो एस का नंबर 19, तो यहां पर एक यू मुझे दिख रहा है, ठीक है, और ओनली वन यू बोला है, तो यहां पर एक यू दिख रहा है, बट डी में प्लस टू करने से यू आएगा क्या, नहीं, मतलब यहां पर मुझे एक यू दिखेगा। अच्छा पी डब्ल्यू और यू की बात करूं तो देखिए यहां पर ऑलरेडी एक यू है, ठीक, और ये दोनों जो मेरे कॉन्सोनेंट है, पी का नंबर कितना होता है, पी का होता है 16 और डब्ल्यू का कितना होता है, डब्ल्यू का होता है यहां पर हमारा 24, 24। अब इन दोनों में अगर मैं दो आगे चले जाऊंगा तो यू थोड़ी ना आएगा, यू किसमें आगे जाएगा, जब आप एस में ही प्लस टू ऐड करोगे तो ही बस आपको यू मिलेगा, मतलब आपको बस एस का ध्यान रखना है, बाकी किसी का भी ध्यान नहीं रखना है, ठीक है। तो पी और डब्ल्यू यहां पर अगर आप दो सक्सीड करोगे, दो लेटर एक्स्ट्रा आगे जाओगे इसके नेक्स्ट, तो यहां पर आपके पास यू नहीं मिलेगा, बट इसमें इस लेटर में ऑलरेडी एक यू है, इसलिए ये मेरा दूसरा हो जाएगा जिसमें एक यू रहेगा।
एस के आर की बात करूं, देखिए के और आर ये दोनों क्या है मेरे कॉन्सोनेंट, एस भी क्या है कॉन्सोनेंट, बट जब एस में प्लस टू करूंगा तो क्या आ जाएगा, यू आ जाएगा। और के और आर में अगर मैं प्लस टू करूंगा तो यू तो नहीं आएगा, मतलब एक ही यू मिलेगा यहां पर भी, मतलब तीसरा भी मुझे मिल गया। अच्छा पी ए एन की बात करूं, देखिए यहां पर ए का तो कोई मतलब नहीं है, कॉन्सोनेंट पे हमको प्लस टू करना है, पी में प्लस टू करो, एन में प्लस टू करो, यू मिलेगा क्या, नहीं मिलेगा, इसको देख के ही मैं कैंसिल कर दूंगा, यहां पर भी नहीं मिलेगा। एफ एल एस की बात करूंगा तो यहां पर ऑलरेडी एस है, एस में यहां पर प्लस टू करोगे तो एक यू मिल जाएगा, और एफ और एल का तो कोई मतलब ही नहीं है, इसमें प्लस टू भी करोगे तो भी कोई मतलब नहीं है, यू तो एक ही रहेगा। मतलब कितने ऐसे मिले जिसमें एक यू रहेगा, तो एक हो गया एम एच डी, दूसरा हो गया पी डब्ल्यू यू, तीसरा हो गया एस के आर और चौथा हो गया एफ एल एस। मतलब यहां पर टोटल हमको कितने मिल रहे हैं, फोर। क्लियर? तो हमको ऐसे कितने वर्ड मिले जिसमें सिर्फ एक यू है, ओनली वन यू लिखा था। क्लियर? कितने हैं, तो वो है एक, सॉरी फोर। तो यहां पर जाएगा हमारा ऑप्शन थ्री फोर। होप सो ये चीज समझ में आया हो। बहुत जल्दी ऐसे क्वेश्चंस आप सॉल्व कर सकते हैं। चलिए देख थर्ड question. अब देखिए थर्ड question में क्या लिखा है, If the first and last letter of each word is replaced by immediate preceding letter. Immediate preceding का मतलब क्या होता है, मैंने आपसे बताया था कि भाई इमीडिएट सक्सीडिंग का मतलब नेक्स्ट होता है और इमीडिएट प्रीसीडिंग का मतलब होता है प्रीवियस, उसके जस्ट पहले। जैसे अगर मैं बात करूं कि भाई एक्स का प्रीसीडिंग क्या होगा, डब्ल्यू, ठीक है। अगर यहीं पर मैं बात करूं कि वाई का प्रीसीडिंग क्या होगा, एक्स। यहीं पर अगर मैं बात करूं जेड का प्रीसीडिंग क्या होगा, वाई। क्लियर? तो ये सब उसके प्रीसीडिंग है, उसके पहले वाले। तो वही बस करना है कि जो फर्स्ट लेटर है और जो लास्ट लेटर है ना, हर एक वर्ड का, उसको रिप्लेस कर देना है हमको प्रीवियस लेटर से। फिर हमको बताना है then how many words will have no vowel. हमको ऐसे बताना है कि कितने ऐसे यहां पर वर्ड होंगे जिसमें एक भी वॉवेल नहीं होगा। चलिए अब यहां पर देखते हैं। अब कुछ बातें आपको पता होना चाहिए। जैसे वॉवेल हमारे पास पांच हैं, ए ई आई ओ यू, ठीक है, यही मेरे पास क्या है वॉवेल। ए के बाद क्या आता है बी, ई के बाद क्या आता है एफ, जी, आई के बाद क्या आता है जे, ओ के बाद क्या आता है पी और यू के बाद क्या आता है वी। मतलब बी का प्रीसीडिंग वॉवेल है, एफ का प्रीसीडिंग वॉवेल है, जे का प्रीसीडिंग वॉवेल है, पी का प्रीसीडिंग वॉवेल है और वी का प्रीसीडिंग यू है। तो ये आपको पता होना चाहिए। क्लियर? तो अब बचे बस प्रीसीडिंग यहां पर लेटर्स चाहिए। अब अगर मैं एमएसडी की बात करूं तो यहां पर मुझे सिर्फ और सिर्फ किससे मतलब है, सब में फर्स्ट एंड लास्ट से, सबका फर्स्ट एंड लास्ट से बस मतलब है, मिडिल वाले लेटर से हमको मतलब नहीं है, फर्स्ट एंड लास्ट से मतलब है। अब अगर फर्स्ट एंड लास्ट से मतलब है तो यहां पर ये जो वर्ड है ना पी ए एन, इसमें तो वॉवेल ऑलरेडी होगा, पी ए एन है, ये ए को तो चेंज नहीं करेंगे, मतलब इसमें यहां पर ऑलरेडी वॉवेल है तो इसको तो करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, इसमें तो वॉवेल होगा, ठीक है, इसको काउंट नहीं करेंगे। एमएसडी की बात करूंगा, देखिए एम के पहले वॉवेल नहीं आता, ठीक है, और डी के पहले भी वॉवेल नहीं आता। इसका मतलब ये हुआ कि एक मुझे मिल गया जिसमें एक भी वॉवेल नहीं होगा रीअरेंजमेंट के बाद।
पी डब्ल्यू यू की बात करूं तो देखिए पी के पहले ना वॉवेल आता है ओ, इसका मतलब इसको मैं काउंट नहीं करूंगा क्योंकि इसमें तो वॉवेल आ ही जाएगा। एस के आर की बात करूं तो देखिए एस और आर की अगर मैं बात करता हूं, एस के पहले वॉवेल नहीं आता और के के भी पहले वॉवेल नहीं, सॉरी आर के भी पहले वॉवेल नहीं आता, तो देखिए इसमें एक भी वॉवेल नहीं होगा रीअरेंजमेंट के बाद, तो दूसरा मिल गया मुझे। पी एन चेक करने की जरूरत नहीं और एफ एल एस भी चेक करने की जरूरत नहीं कि एफ के पहले तो ई आता ही है, मतलब ये तो वॉवेल हो ही जाएगा, तो इसका मतलब ये हुआ कि यहां पर भी मेरा नहीं होगा। तो सिर्फ कितने वर्ड मिलेंगे जिसमें एक भी वॉवेल नहीं होगा रीअरेंजमेंट के बाद, तो वो है टू, तो यहां पर मैं ऑप्शन बी टिक कर दूंगा, ये हो जाएगा टू। क्लियर? तो इसको बहुत आसानी से बहुत जल्दी आप question को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं यहां पर। अब नेक्स्ट फोर्थ यहां पर दिया है, if letters of each word are arrange in English alphabetical order from left to right. जितने भी लेटर्स है ना हर एक वर्ड को, वहां पर हमको क्या करना है, इंग्लिश अल्फाबेटिकल ऑर्डर के हिसाब से हमको लेफ्ट से राइट अरेंज करना है। ये लेफ्ट से राइट, जैसे एमएसडी है, इसको इंग्लिश अल्फाबेटिकल सीरीज के हिसाब से पहले क्या आता है डी, फिर क्या आता है एम, फिर क्या आता है एस, कुछ इस तरीके से। वैसे पी डब्ल्यू यू है तो पहले क्या आता है पी, फिर क्या आता है यू, फिर आता है डब्ल्यू। तो इस हिसाब से यहां पर हमको अरेंज करना है लेफ्ट से राइट। क्लियर? पहले ये करना है हमको, अरेंज करना है। उसके बाद क्या दिया है, and then last letter is replace by T, और लास्ट लेटर को हमको टी से रिप्लेस कर देना है अरेंजमेंट के बाद। जैसे एमएसडी को डीएमएस हुआ तो इसको मैं कर दूंगा डीएमटी। तो यहां पर पूछा है how many English meaningful words are formed after final rearrangement. तो पहले तो यहां पर हम जितने भी हैं उसको क्या करना है, हमको इंग्लिश अल्फाबेटिकल सीरीज के हिसाब से लेफ्ट से राइट अरेंज कर लेना है, और जो लास्ट लेटर सब में आएगा उसको मैं टी से रिप्लेस कर दूंगा, तो कितने मीनिंगफुल वर्ड मिलेंगे ये हमको बताना है। अब जल्दी से देख लेते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं तो डी, एम एस डी का, तो इसको मैं अरेंज करूंगा तो डी एम एस हो जाएगा, और डी एम एस को मुझे एस को किससे रिप्लेस करना है, तो एस को रिप्लेस करना है टी से, तो इसका मतलब हुआ डी एम टी। कोई मीनिंगफुल वर्ड मिला क्या? नहीं मिला। जैसे पी डब्ल्यू यू है तो इसको कैसे अरेंज करूंगा, पी यू डब्ल्यू, और डब्ल्यू जो लास्ट है उसको अरेंज, डब्ल्यू को मैं किससे रिप्लेस कर दूंगा, टी से, तो यहां पर एक मीनिंगफुल वर्ड मिला पुट, ये एक मिल गया मुझे। एस के आर की बात करूं तो यहां पर के आर एस, और एस को अगर मैं यहां पर टी से रिप्लेस कर दूं तो के आर टी, यहां पर कोई मीनिंगफुल वर्ड नहीं मिला। पी ए एन की बात करूं तो पहले आएगा ए, देन आएगा यहां पर एन, देन आएगा पी, पी को रिप्लेस कर देंगे टी से तो A N T, ant, ant मिला, मतलब दूसरा मिल गया मुझे, ठीक है। तो ये एक मिला और ये एक मिला, दो मिल गया।
एफ एल एस की बात करूं तो पहले आ जाएगा एफ, देन आएगा एल। अच्छा ये तो ऑलरेडी अरेंज है एफ एल एस, क्योंकि एफ का नंबर क्या होता है सिक्स, एल का होता है ट्वेल्व, एस का होता है नाइनटीन। तो इसके लिए आपको ये सब चीज जल्दी कैसे होगा आपसे, सॉल्व कैसे जल्दी होगा, ये जो मैं कर रहा हूं ये कैसे होगा आपसे, जब आप बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर लेंगे और जब आपको अल्फाबेट के नेक्स्ट लेटर, प्रीवियस लेटर, उसके नंबर्स, ये सब चीज पता होंगे तो आपसे ऐसे क्वेश्चंस बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएंगे। अब जैसे F L S, F L S है, अब यहां पर एस को किससे रिप्लेस करना है, टी से, तो एफ एल टी यहां पर मुझे मीनिंगफुल वर्ड नहीं मिला, तो सिर्फ और सिर्फ क्या मिला, एक मुझे मिला पुट और एक क्या मिला मुझे A N T, ant. Clear. तो यहां पर मुझे दो मिला, तो ऑप्शन यहां पर फिर से बी जाएगा टू। क्लियर। चलिए देखते हैं अब लास्ट question. अब लास्ट question है, यहां पर क्या बोला है, if last letter of each word is replaced by Y, अगर लास्ट लेटर, हर एक वर्ड का लास्ट लेटर को वाई से रिप्लेस कर देंगे तो कितने इंग्लिश मीनिंगफुल वर्ड मिलेंगे अरेंजमेंट के बाद। बस हमको क्या करना है, लास्ट से यहां पर हमको तो एम एस वाई, ये एम एस वाई हो जाएगा। देखिए यहां पर मुझे एक्सप्लेन करना पड़ रहा है, लिखना पड़ रहा है, आपको लिखने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए भी। एम एस वाई मीनिंगफुल है क्या, नहीं है। पी डब्ल्यू वाई मीनिंगफुल है क्या, बस हमको क्या करना है, जो लास्ट लेटर है उसको वाई से रिप्लेस करना है। पी डब्ल्यू वाई मीनिंगफुल है क्या, बिल्कुल नहीं है। एस के आर को क्या कर देंगे वाई, तो स्काई, ये एक मिल गया मुझे। पी ए एन की बात करूं तो पी ए यहां पर एन को क्या कर दूंगा वाई से, तो पे बिल्कुल है, दूसरा मिल गया। एफ एल एस, एस को किससे कर देंगे रिप्लेस, वाई से, तो फ्लाई बिल्कुल है, तो कितने मिले तीन, तो यहां पर ऑप्शन क्या आ जाएगा, यहां पर थ्री, ये वाला ऑप्शन। क्लियर, छह ऑप्शन हो गया, यहां पर इतने ही ऑप्शन थे, तो यहां पर हमारा ऑप्शन क्या आ जाएगा थ्री। तो होप सो ये क्वेश्चंस आपको समझ में आया हो और आप कैसे इसको अप्रोच करना है और कैसे इसको जल्दी सॉल्व करना है, ये चीज आपको समझ में आया हो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ऐसे ही हम क्वेश्चंस अभी और प्रैक्टिस करेंगे क्योंकि आपका आरआरबी का नोटिफिकेशन आ चुका है और ज्यादा टाइम नहीं बचा है हमारे पास एग्जाम के लिए, और मैं उसी तरीके के क्वेश्चंस यहां पर आपसे सॉल्व कराऊंगा जो आपके आने की सबसे ज्यादा उम्मीद है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.